नमस्कार्व दोस्तों स्वागत है आपका हमारे लॉटूब चानल पर जिस तर में आपको बताऊंगी किस तरह एक लोंग से प्रचन्ड वशाएक्रन किया जाया है जी हां सिर्फ एक लोंग और कोई सामगरी नहीं चाहे सबस्य निए इस तरह प्रचंड वश्य करन् सकते हैं तुさ किस्awsze को पूर्ट अपना बना सकते हैं एक लौग मांध्यम से आई आपको बताती क्या है कि कि आखिर करना क्या है हमें सिर्फ एक लॉग लेनी है और इस एक do को हमें अपने मुह में दबा कर रखना है जी हां और उस व्यक्ति का ध्यान करना है जिसे हम वश में करना चाहते हैं जब यह लॉंग आपने अपने मुह में रख रखे हो तो आपको उस व्यक्ति का ध्यान करना है उसके बारे में सोचना है लेकिन इन सब की भी एक शर्थ होती ह इस वशीकरन की भी एक शर्थ है अगर शर्थ को आप मानेंगे तभी ये वशीकरन साथक सिद्ध होगा और वो शर्थ ये हैं कि इसके बारे में आपको किसी को बताना नहीं है किसी को ये नहीं पता चलना चाहिए कि आपके मुँ में एक लौग है क्योंकि अगर इसकी जानकारी किसी को हो गई तो ये वशीकरण साब तक नहीं होगा मतलब ये वशीकरण काम भी नहीं करेगा तो इसलिए बात का ध्यान रखेगा कि इसके बारे में किसी को कोई भी जानकारी ना हो क्योंकि अगर जानकारी हो गई तो वशी करण अपना असर नहीं दिखा पाएगा और आपको लगेगा कि ये तरीका गलत है बलकि ये तरीका सही है लेकिन आपका इसके बारे में चलचा करना या किसी को जानकारी देना ये गलत है दश को वशीकरन अपना सब तभी दिखा पाता है जब इसके बारे में किसी से जिक्र ना किया जाए इसके बारे में किसी से कोई बात ना की जाए किसी को बताया ना जाए कि हम ऐसा कोई वशीकरन करना चाह रहे हैं किसी व्यक्ति को अपने वश्च में करने की सोच रहे हैं अगर आप ऐसा बता देंगे और उसके बाद ये वश्ची करन करते हैं तो ये वश्ची करन कभी भी साब्थक सिद्र नहीं होंगे तो इसलिए कोई भी विधी अपनाने से पहले इस बात का खास तोर पर ध्यान रखेगा कि वश्ची करन करने से पहले खास कर ये विधी अपनाने से पहले आपको ध्यान रखना है कि आपको इसका जिक्र नहीं करना है किसी से कोई बात नहीं करनी है बस अपने मन में ठान लीजे, उस व्यक्ति का ध्यान कीजे और वशीकरण हो गया इतना सिंपल वशीकरण है कि आप किसी को भी कभी भी अपना बना सकते हैं जी हाँ ये शक्तिशाली वशीकरण है, सिर्फ एक लॉग से प्रचंड वशीकरण है तो इस विधी को अपनाईए और एक लौग के माध्यम से किसी व्यक्ति को अपना बनाईए किसी को इस हद तक अपना बनाईए कि वो आपके दूर जाने के नाम से ही काप चाए वो ड़ जाए कि आप अगर उन्से दूर चले गए तो होगा क्या वो अपनी जिंदिगी कैसे जीएंगे जी हाँ इतना प्रचंड वशी करण है ये तो इसे करने से पहले ही जरूर सोच लिजेगा कि आप उस व्यक्ति को वश्मे करना ही चाहते हैं तभी इस विधी का प्रयो किसी और वशी करण के बारे में या कोई ऐसी समस्या है जिसका समधान आपसे नहीं हो रहा है तो उस आपकी समस्या का समधान फोन पर किया जाएगा फोन कीजे आपकी समस्या का समधान होगा और आपको एक खुश हाल जिंदगी मिलेगी जी हाँ तो फिलहाल दीजे फिर हाजर होंगे एक और नए तरीके के साथ कि किस तरहां आप खुद को खुश रख सकते हैं जय मातादी दोस्ते